वीर के सिस्टम में कुछ प्रोब्लम हो जाती है जिसकी वज़ा से वो सौफे पर लेटा हुआ था तब ही दोड़ते हुए वहाँ पर शिवा आ जाता है और शिवा वीर से कहता है वीर जल्दी चलो फुरसत गंज पर मैडमेक्स के रोबोट्स ने हमला कर दिया है वीर बिलकुल भी नहीं उठता तब ही वहाँ पर दादाजी आ जाते है और दादाजी वीर से कहते है वीर उठ जाओ जल्दी उड़ो वरना मैडमेक्स पुरसत गंज को तबादेगा उड़ो वीर जल्दी उड़ो तो शिवा कहता है दादाजी लगता है इसके सिस्टम में कुछ प्रॉबलम होगी आपको इसका सिस्टम चेक करना होगा तब ही दादाजी रोबोट वीर दा रोबोट का सिस्टम चेक करते हैं और शिवा से कहते शिवा तुम जाओ और जल्दी से इमली को बुला कर ले क्याओ इमली को पता है किसके पार्ट कहाँ पर रखे थाकि मैं आसानी से इसको रिपैर कर सकूँ तो शिवा जल्दी से वहाँ से भाग जाता है और वो इमली को लेकर थोड़े देर में वहाँ पर आ जाता है इमली दादजी से कहती दादजी वीर को क्या हुआ वीर को कुछ प्रॉबलम तो नहीं होई क्या इसके सिस्टम में कोई खराबी है तो दादजी इमली और सिवा से कहते हाँ इमली इसका सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम हो गई है और हमें इसका सिस्टम को सुदार ना पड़ेगा तो इमली कहती है ठीक दादा जी बोलो मुझे क्या करना होगा मैं वीर के लिए कुछ भी कर सकती हूँ तो दादा जी इमली और स्विवा से कहते है ठीक है जाओ जल्दी से मेरे के लेबरोटी से कुछ सामान उढ़ा कर लेकर आओ जो के बॉक्स में रखा है वो सामान में सारा सिस्टम है जो के रोबोट को ठीक कर देगा दोस्तों क्या इमली वो सामन लेकर आपाएगी क्या हमारा रोबोट वीर दर रोबोट बहे उट पाएगा या फिर फुरसत गंच को मेड मेक्स और उसके बेज़ेवे रोबोट तबा कर देगी ये जानने के लिए सेकंड पार्ट कमेंड में जरूर लिखे और चैनल को सब्सक